हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो फिर से मैं हाजिर हूँ 9 जनवरी 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। ये हमारी वीडियोस पेंडिंग रह रही थी, इनको जल्दी से जल्दी हमें कवर करना है। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। यूनाइटेड नेशन यूएन में इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव यानी स्थायी प्रतिनिधि कौन है इस समय? तो इस समय इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूएन में टी एस त्रिमूर्ति। कौन है? T S Tirumurti. देखते हैं चर्चा में क्यों थे। इंडिया को रिसेंटली यूएनएससी की तीन बॉडीज़ का जो कार्यभार है यानी चेयरमैनशिप है वो मिला है। Counter terrorism committee, Taliban sanction committee और लीबिया सैंक्शन कमेटी। ये यूएनएससी की तीन की बॉडीज़ हैं जिनकी चेयरमैनशिप इंडिया को मिली है। और इसके लिए रिस्पॉन्सिबल रिस्पॉन्सिबल कौन होंगे? टी एस त्रिमूर्ति, जो कि इस समय परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में और यूनाइटेड नेशन में। तो तीनों को हेड करेंगे टी एस त्रिमूर्ति जी। आप देखिएगा, इंडिया को 2021-22 के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का नॉन परमानेंट मेंबर चुना गया है, यानी दो वर्षों के लिए चुना गया है। कब चुना गया था मैं आपको पढ़ा चुका हूँ कि कौन सी बार चुना गया है ये भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात करें तो ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 में स्थापना हुई थी, न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। टोटल टेन नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं, दो वर्ष के लिए चुने जाते हैं। फाइव परमानेंट मेंबर होते हैं जिनके पास वीटो पावर होता है। ये पांच कंट्री आप देख लीजिएगा, यही परमानेंट मेंबर होती हैं यूएनएससी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, इन्होंने 2020-21 जो फाइनेंशियल ईयर 2020-21 है उसके लिए इंडिया की रियल जीडीपी का एस्टिमेट क्या लगाया है? तो नेशनल स्टैटिस्टिक स्टैटिस्टिकल ऑफिस के अनुसार इंडिया की जीडीपी फाइनेंशियल ईयर 2021 के दौरान 7.7% कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगी। कितना? 7.7% कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगी। ये देख लीजिए, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने कहा है कि फाइनेंशियल ईयर 2021 के दौरान इंडिया की जीडीपी 7.7% कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगी। ये जो है नेशनल इनकम का एडवांस एस्टिमेट है, किसके द्वारा जारी किया गया है? National statistical office. पहला एडवांस एस्टिमेट है नेशनल इनकम का, जिसको एनएसओ ने जारी कर दिया है। इसके तहत इंडिया की जीडीपी 7.7% कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगी फाइनेंशियल ईयर 2021 समाप्त होते होते। तो इकतीस मार्च को जो है ये समाप्त हो रहा है, एस्टिमेट पहले ही जारी कर दिया इन्होंने। इस बार इन्होंने बताया है कि सभी सेक्टर में जो हमारी इकॉनमी है उसके सभी सेक्टर में कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलेगा, यानी संकुचन, एक्सेप्ट एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर को छोड़कर सभी जो है सेक्टर इकोनॉमी के वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगे। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस की बात करें तो इसको एनएसएसओ और सीएसओ को मर्ज करके बनाया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। Ministry of statistics and programme implementation के अंतर्गत ये कार्य करता है, जिसके मिनिस्टर कौन है? इंदर कुमार रावत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई ने सीओएस कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स को सपोर्ट करने के लिए एक सिक्स मेंबर की एकेडमिक एडवाइजरी काउंसिल बनाई है। आपको बताना है कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स के हेड कौन है? तो कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स के हेड हैं एन एस विश्वनाथन। कौन है? N S Viswanathan. ये देख लीजिए, आरबीआई द्वारा six member academic advisory committee बनाई गई है जो कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स को सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। कुछ समय पहले ही कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स बनाया गया था, जिसके हेड हैं एन एस विश्वनाथन। ये एन एस विश्वनाथन आरबीआई में डेप्यूटी गवर्नर हैं, कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स के हेड होंगे। देखिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव हेड भी है कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर का, वो कौन है? रवि नारायण मिश्रा। इनको एडमिनिस्ट्रेटिव हेड बनाया गया है कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर का। साथ ही साथ मेंबर, नॉन मेंबर डायरेक्टर भी बनाया गया है कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर का। कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर देखिए स्थापना तो इसकी मई 2020 में ही हो गई थी, लेकिन अब ऑपरेशनलाइज हो गया है ये। इसका मेन पर्पज़ है कि उन एरियाज को आइडेंटिफाई करेगा बैंकिंग सेक्टर के जिनमें स्किल बिल्डिंग रिक्वायर्ड है। तो कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर के हेड याद रखिएगा एन एस विश्वनाथन, आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली पैसों को रोको मत, ये एक pan India investor awareness campaign है, किसने लॉन्च किया है? तो पैसों को रोको मत ये कैंपेन लॉन्च किया है आईडीएफसी म्यूचुअल फंड ने। ये देख लीजिए, आईडीएफसी म्यूचुअल फंड द्वारा पैसों को रोको मत एक pan India investor awareness campaign launch किया गया है। इसका मेन पर्पज ये, पर्पज ये है कि लोगों में ये भावना जगाए कि वो वेल्थ क्रिएशन के विषय में कन्वर्सेशन करें। तो पैसों को रोको मत आईडीएफसी म्यूचुअल फंड का एक नया कैंपेन यहाँ पर देखिएगा। आईडीएफसी म्यूचुअल फंड को तो नहीं देखते हैं, लेकिन आईडीएफसी बैंक की अगर बात करें तो कुछ समय पहले ही कैपिटल फर्स्ट बैंक और आईडीएफसी बैंक का मर्जर कर दिया गया था और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक बनी थी। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की टैगलाइन आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा। 2015 में आईडीएफसी फर्स्ट बैंक बनी थी क्योंकि मर्जर हो गया था। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है। एमडी एंड सीईओ कौन है? Mister V Vaidyanathan. आईडीएफसी का फुल फॉर्म देख लीजिए, infrastructure development finance company. Next question है, रिसेंटली किसने हरियाणा के अटेली से इंडिया की फर्स्ट, सॉरी इंडिया की नहीं वर्ल्ड की first double stack long haul container train को हरी झंडी दिखाई है? तो वर्ल्ड की first double stack long haul container train को हरियाणा के अटेली से, न्यू अटेली से हरी झंडी दिखाई है पीएम मोदी ने। किसने? पीएम मोदी ने। ये देख लीजिए, ये पीएम मोदी हैं, इन्होंने डबल स्टैक कंटेनर ट्रेन जो कि इलेक्ट्रिक रूट पे चलेगी हरियाणा के न्यू अटेली से हरी झंडी दिखाई है पीएम मोदी ने। वर्ल्ड की first double stack long haul container train है जो इलेक्ट्रिसिटी पे चलेगी। मैं आपको बता दूं, इसी के साथ पीएम मोदी ने वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का जो 306 किलोमीटर का सेक्शन है, रेवाड़ी मदार सेक्शन, उसको भी इनॉग्रेट किया है। ये तो 306 किलोमीटर का वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का सेक्शन है रेवाड़ी मदार। कुछ समय पहले पीएम मोदी ने ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के भवपुर न्यू खुर्जा सेक्शन को भी हरी झंडी दिखाई थी, यानी कि काम कंप्लीट हो गया था, इनॉग्रेट किया था। उसकी लेंथ क्या थी? 351 किलोमीटर, जो कि ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का लॉन्गेस्ट सेक्शन था। इंडियन रेलवे की बात करें तो अप्रैल 1853 में इंडिया की पहली ट्रेन चली थी मुंबई से थाने के बीच में 34 किलोमीटर के लिए। उस समय गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड डलहौजी।
देखिए, जॉन मथाई इंडिया के फर्स्ट रेलवे मिनिस्टर थे, वर्तमान में कौन है? पीयूष गोयल। और कुछ समय पहले ही सुनीत शर्मा को रेलवे बोर्ड का चेयरमैन एंड सीईओ बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंटरनेशनल अखंड कॉन्फ्रेंस एडुकॉन 2020 इसको एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल जी ने इनॉग्रेट किया है। आपको पता है किस इंडियन स्टेट में एडुकॉन 2020 को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? तो पंजाब में एडुकॉन 2020 को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। ये देख लीजिए, एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल जी ने इंटरनेशनल अखंड कॉन्फ्रेंस एडुकॉन 2020 को इनॉग्रेट किया है। दो दिनों तक ये एडुकॉन 2020 कॉन्फ्रेंस चलेगी। कहाँ पर? Central university of Punjab Bathinda के साथ साथ ग्लोबल एजुकेशनल रिसर्च एसोसिएशन जो कि पंजाब में ही है, दोनों कोलैबोरेट करके इस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज करेंगे। तो एडुकॉन 2020 इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब यानी भटिंडा इसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है जीईआरए की मदद से। ये एडुकॉन 2020 का थीम क्या है? Envisioning education for transforming youth to restore global peace. Theme याद रखिएगा। ग्लोबल एजुकेशन रिसर्च एसोसिएशन ये पंजाब में ही स्थित है। नवंबर 2010 में इसकी स्थापना हुई थी। एक सोसाइटी के तौर पे कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने flagship liberalised MSME AEO package को इंट्रोड्यूस करने के लिए एक नया इनिशिएटिव किसने लॉन्च किया है? तो सीबीआईसी। किसने लॉन्च किया है? सीबीआईसी। ये देख लीजिए, कुछ समय पहले सीबीआईसी ने liberalised M A MSME AEO package launch किया था, लेकिन कुछ खास रिजल्ट इसका मिल नहीं रहा था। तो इसको इंट्रोड्यूस करने के लिए सीबीआईसी ने एक नया इनिशिएटिव लॉन्च कर दिया है। मैं आपको बता दूं, सीबीआईसी चाहता है कि एमएसएमई ऑथराइज्ड इकोनॉमिक ऑपरेटर्स बने। क्यों ऑथराइज्ड इकोनॉमिक ऑपरेटर्स बने? ताकि इनको डिफरेंट डिफरेंट जो बेनिफिट्स हैं सीबीआईसी के वो आराम से मिल सकें। जैसे आपका फास्टर कस्टम क्लियरेंस हुआ और अदर जो बेनिफिट्स हैं सीबीआईसी के वो एमएसएमईज को भी मिल सकें। तो इसके लिए सीबीआईसी ने एमएसएमई एईओ पैकेज अनाउंस किया था। अब उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, उसके विषय में लोगों को अवेयर करने के लिए एक नया इनिशिएटिव लॉन्च किया है सीबीआईसी ने। तो आप देखिएगा, लिबरलाइज्ड एमएसएमई एईओ पैकेज ये सीबीआईसी का इनिशिएटिव है। सीबीआईसी की बात करें, central board of indirect taxes and custom, 1964 में स्थापना हुई थी। एम अजीत कुमार इसके चेयरपर्सन हैं और मोटो क्या है इसका? देश सेवार्थ कर संचया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस है, इस दौरान किस कंट्री के प्रेसिडेंट जो चंद्रिका प्रसाद संतोखी जी हैं वो किस कंट्री के प्रेसिडेंट हैं जो चीफ गेस्ट बने थे? तो सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस के दौरान चंद्रिका प्रसाद संतोखी चीफ गेस्ट बने थे। ये सूरीनाम के प्रेसिडेंट हैं। कहाँ के? सूरीनाम के प्रेसिडेंट हैं। आपको पता ही है जो ऑल ओवर वर्ल्ड में हमारे प्रवासी भारतीय फैले हुए हैं, तो उनका योगदान सेलिब्रेट करने के लिए हर वर्ष प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है नाइन्थ जनवरी को। नाइन्थ जनवरी को इस बार भी प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया, लेकिन प्रवासी भारतीय कॉन्फ्रेंस नहीं मनाई गई। हालांकि जो सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस है उसके चीफ गेस्ट थे सूरीनाम के प्रेसिडेंट, नाम क्या है? चंद्रिका प्रसाद संतोखी, आपको याद रखना है।
इस बार का जो सिक्सटीन्थ प्रवासी भारतीय डे था उसका थीम था कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत, इतना याद रखिएगा। नाइन्थ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस इसलिए मनाया जाता है क्योंकि नाइनटीन फिफ्टीन, उन्नीस सौ पंद्रह में महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से नाइन्थ जनवरी को ही इंडिया आए थे, तो इसलिए प्रवासी भारतीय दिवस नाइन्थ जनवरी को मनाया जाता है। दो हज़ार तीन से इसकी शुरुआत हुई थी, तब से हर साल प्रवासी भारतीय कॉन्फ्रेंस मनाई जाती थी, लेकिन 2015 में पीएम मोदी ने कहा कि प्रवासी भारतीय कॉन्फ्रेंस अब हर दो वर्ष में एक बार मनाई जाएगी। तो इस बार जो सिक्सटीन्थ प्रवासी भारतीय डे था उसके चीफ गेस्ट कौन थे? चंद्रिका प्रसाद संतोखी। कहाँ के प्रेसिडेंट हैं? सूरीनाम के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली के एस विजयनाथ, इन्होंने एक बुक लिखी थी सबरीमाला विजनान कोशम, इस बुक को रिलीज किसने किया है? तो सबरीमाला विजनान कोशम बुक को रिलीज किया है आरिफ मोहम्मद खान। किसने रिलीज किया है? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान जी केरल के गवर्नर हैं। इन्होंने एक बुक रिलीज की है सबरीमाला विजनान कोशम। सबरीमाला विजनान कोशम बुक को लिखा किसने है? के एस वैद्यनाथ, आप देखिएगा। इसके अलावा जो आरिफ मोहम्मद खान हैं इन्होंने लिम्का बुक अवार्ड की घोषणा की है। केरल के ही एक पर्सन है जिनका नाम है स्वामी महेश्वरानंदा, इनको 111 फीट ऊंचे शिवलिंग को कार्व आउट करने के लिए, यानी बनाने के लिए, 111 फीट के शिवलिंग को बनाने के लिए लिम्का बुक ऑफ अवार्ड में शामिल किया गया है। नाम याद रखिएगा स्वामी महेश्वरानंदा। ये जो 111 फीट का शिवलिंग है ये महेश्वरम श्री शिवा पार्वती टेम्पल तिरुवनंतपुरम में स्थित होगा, तो आप इतना याद रखिएगा। रिसेंटली 111 फीट के शिवलिंग स्तूप को स्वामी महेश्वर नंदा ने कार्व आउट किया है, इसके लिए उनको लिम्का बुक ऑफ अवार्ड दिया गया है। किसके द्वारा? आरिफ मोहम्मद खान द्वारा। ये देख लीजिए, लिम्का बुक 1990 में स्थापना हुई थी। एडिटर कौन है? वसला कौल बनर्जी। केरल की बात करते हैं, गवर्नर मैंने बता दिया आपको आरिफ मोहम्मद खान। सीएम कौन है? पिनराई विजयन। और केरला गवर्नमेंट ने रिसेंटली बर्ड फ्लू को स्टेट डिजास्टर घोषित किया था और सभी गवर्नमेंट ऑफिसेज के लिए ग्रीन टैग किसको मिला है? केरल को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फतेह वन जो कि एक guided multi launch rocket system है, किस कंट्री ने लॉन्च किया है? तो फतेह वन रॉकेट सिस्टम को लॉन्च किया गया है पाकिस्तान। पाकिस्तान की जो आर्मी है उसके द्वारा फतेह वन रॉकेट सिस्टम को सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया गया है। इसकी मारक क्षमता है 140 किलोमीटर। तो आप देखिएगा फतेह वन रॉकेट सिस्टम, ये पाकिस्तान का रॉकेट सिस्टम है, 140 किलोमीटर इसकी मारक क्षमता है। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में आपको याद ही है रेड क्लिफ लाइन है। पाकिस्तान के अलावा बांग्लादेश के बीच में भी, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में भी रेड क्लिफ लाइन ही है। कुछ समय पहले ही पाकिस्तान का जो लाहौर है वहाँ पर फेमस पोएट इकबाल का स्टैचू बनाया गया है। सारे जहां से अच्छा याद होगा वो इकबाल ने ही लिखा था। पाकिस्तान की कैपिटल आपको पता ही है, करेंसी क्या है? पाकिस्तान रूपी। प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अलवी। और प्राइम मिनिस्टर कौन है? इमरान खान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली बंधन बैंक शौर्य सैलरी अकाउंट के लिए बंधन बैंक ने इंडियन आर्मी के साथ एमओयू साइन किया है। आपको बताना बंधन बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बंधन बैंक का हेडक्वार्टर है कोलकाता में। कहाँ पे है? कोलकाता में। ये देख लीजिए, रिसेंटली शौर्य सैलरी अकाउंट के लिए, शौर्य सैलरी अकाउंट के लिए इंडियन आर्मी के साथ बंधन बैंक ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है। तो ये भी याद रखिएगा, शौर्य सैलरी अकाउंट के लिए इंडियन आर्मी के साथ किसने एमओयू साइन किया है? बंधन बैंक ने। इसके तहत जो आर्मी के सैलरी अकाउंट होल्डर्स होंगे, अगर वो एक लाख से ऊपर का बैलेंस जमा करते हैं अपने सैलरी अकाउंट में तो उनको सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा। तो शौर्य सैलरी अकाउंट किसका इनिशिएटिव है? बंधन बैंक का। इसके तहत Shaurya Visa platinum debit card भी दिए जाएंगे आर्मी सैलरी अकाउंट होल्डर्स को। तो शौर्य सेविंग अकाउंट के लिए बंधन बैंक और इंडियन आर्मी ने एमओयू साइन किया है। बंधन बैंक देख लीजिए, 2001 में स्थापना हुई थी, कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है। चेयरपर्सन कौन है? डॉक्टर अनूप कुमार सिन्हा। और एमडी एंड सीईओ कौन है? चंद्रशेखर घोष। तो बंधन बैंक याद रखिएगा, शौर्य सैलरी अकाउंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डगमरा बास्कोवा, इन पर 12 वर्ष के लिए डब्ल्यूटीए वुमेन टेनिस एसोसिएशन ने मैच फिक्सिंग के चलते बैन लगा दिया है। आपको ना डगमरा बास्कोवा किस कंट्री से बिलोंग करती हैं? तो स्लोवेनिया से बिलोंग करती हैं डगमरा बास्कोवा। सॉरी, ये देख लीजिए, ये हैं डगमरा बास्कोवा, ये स्लोवेकिया, स्लोवानिया की टेनिस प्लेयर हैं डगमरा बास्कोवा। इन पर W T O, sorry W T O नहीं, W T A women tennis association ने 12 वर्ष का बैन लगा दिया है मैच फिक्सिंग के चलते। बास्कोवा ने 2017 से लेकर 2020 के बीच में 5 इंसिडेंट्स में एक्सेप्ट किया है कि उन्होंने मैच फिक्सिंग की है। तो डगमरा बास्कोवा कहाँ से बिलोंग करती हैं? स्लोवेनिया से। डब्ल्यू टी ओ देख लीजिए, वुमेन टेनिस एसोसिएशन 1973 में जब ऑयल क्राइसिस चल रहे थे तब डब्ल्यू टी ए की स्थापना हुई थी। फ्लोरिडा में इसका हेडक्वार्टर है। प्रेसिडेंट कौन है? मिकी लॉलर, हॉलैंड से बिलोंग करती हैं। चेयरमैन याद रखिएगा Steve Simon. Dagmara Bouzkova, Slovenia. Bloomberg billionaire index के तहत वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन कौन बन गए हैं? तो कुछ समय के लिए ही सही, लेकिन एलॉन मस्क वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं। ये देख लीजिए, ये हैं एलॉन मस्क, स्पेस एक्स और टेस्ला मोटर के फाउंडर एंड सीईओ हैं एलॉन मस्क। वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं कुछ समय के लिए। कुछ समय के लिए इन्होंने जेफ बेजोस को पीछे छोड़ दिया है। रिसेंटली ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स इसने जो है वर्ल्ड के फाइव हंड्रेड, पाँच सौ लोगों की लिस्ट जारी की है जो रिचेस्ट पर्सन है। इसको टॉप किया है एलॉन मस्क ने। हालांकि कुछ समय बाद ही जेफ बेजोस ने इनको पीछे छोड़ दिया, लेकिन आप याद रखिएगा यही दो लोग एक और दो के प्लेस पे चल रहे हैं। ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स की बात करें तो 2012 से इसने रिलीज़ करना स्टार्ट किया था, 2016 तक इसमें 20 लोगों की लिस्ट जारी की जाती थी और 2016 से 500 लोगों की लिस्ट जारी करने लगा ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स, जिसको इस बार टॉप किया है एलॉन मस्क ने। ब्लूमबर्ग की बात करें, न्यूयॉर्क बेस्ड एक पब्लिकेशन है।
सीईओ कौन है? माइकल ब्लूमबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सोमालिया में इंडिया के नेक्स्ट एम्बेसडर कौन अपॉइंट हुए हैं? तो इंडिया के नेक्स्ट एम्बेसडर सोमालिया में अपॉइंट हुए हैं वी के पॉल। कौन अपॉइंट हुए हैं? वी के पॉल। ये देख लीजिए, ये हैं वी के पॉल, ये इंडिया के नए एम्बेसडर अपॉइंट हुए हैं सोमालिया में। अभी तक केन्या में इंडिया के हाई कमिश्नर थे वी के पॉल। वी के पॉल 1991 के 1991 बैच के आईएफएस ऑफिसर हैं। अभी तक केन्या में हाई कमिश्नर थे, अब सोमालिया में एम्बेसडर अपॉइंट हुए हैं। देखिए, एम्बेसडर वो कंट्रीज होती हैं जो कॉमनवेल्थ का पार्ट नहीं होती, यानी एम्बेसडर वहीं अपॉइंट होते हैं जहां कॉमनवेल्थ का पार्ट ना हो जो कंट्रीज, और हाई कमिश्नर उन सभी कंट्रीज में अपॉइंट होते हैं जो कॉमनवेल्थ की पार्ट होती हैं। सोमालिया आप मैप में देख लीजिए, हॉर्न ऑफ अफ्रीका का एक पार्ट है। कैपिटल क्या है इसकी? मोगादिशु। प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मद अब्दुल्लाही फरमाजो। और करेंसी क्या है सोमालिया की? Somali shilling. Somalia का एक टेररिस्ट ग्रुप है, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, अल शबाब, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, इसके फर्स्ट डेप्यूटी जनरल सेक्रेटरी कौन अपॉइंट हुए हैं? तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के first deputy general secretary appoint हुए हैं अभिषेक यादव होगा, ये अखिलेश यादव नहीं होगा। Abhishek Yadav all India football federation के first deputy general secretary appoint हुए हैं। ये हैं अभिषेक यादव, ये देख लीजिए, Abhishek Yadav all India football federation के first deputy general secretary appoint हुए। यहाँ पर देखिएगा, पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी इंडियन टीम प्लेयर को ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन में इतना बेहतरीन पद दिया गया है। तो अभिषेक यादव याद रखिएगा, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के first deputy general secretary. All India football federation की बात करें तो 1937 जब बर्मा इंडिया से अलग हुआ था तब ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है और प्रेसिडेंट कौन है? प्रफुल्ल पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली जो रिकवरी एजेंट द्वारा हैरेसमेंट और इंटिमिडेशन को देखते हुए आरबीआई ने किस नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी पर ढाई करोड़ का फाइन लगाया है? तो कस्टमर्स का हैरेसमेंट किया जा रहा था बजाज फिनसर्व द्वारा। ये उगाही करने के लिए जाते थे, यानी कि आपको पता ही है रिकवरी करने के लिए जाते थे एजेंट और घर पे जाके गाली गलौज करते थे। उसको देखते हुए आरबीआई ने बजाज फिनसर्व के ऊपर ढाई करोड़ की पेनल्टी लगा दी है। कितनी? ढाई करोड़ की। ये देख लीजिए, रिकवरी एजेंट द्वारा हैरेसमेंट और इंटिमिडेशन के चलते आरबीआई ने बजाज फिनसर्व पर ढाई करोड़ की पेनल्टी लगा दी है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, इंडिया की largest non banking financial company कौन सी है? बजाज फिनांस इंडिया की लार्जेस्ट एनबीएफसी है। आपको अगर एक बुक भी लेनी ना तो ये उसके लिए भी फिनांस करते हैं बजाज फिनसर्व, आप यहाँ देखिएगा। 2007 में इसकी स्थापना हुई थी, कुछ समय बाद ही इसको बैंकिंग लाइसेंस भी मिल जाएगा। इसका हेडक्वार्टर है पुणे में। चेयरपर्सन कौन है? राहुल बजाज। और एमडी एंड सीईओ कौन है? संजीव बजाज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो हमारे minister of youth affairs and sport हैं किरण रिजिजू, इन्होंने असम राइफल्स पब्लिक स्कूल को खेलो इंडिया स्कूल का टैग दे दिया है। आपको बताना है ये जो असम राइफल्स का पब्लिक स्कूल जिसको खेलो इंडिया स्कूल का टैग दिया गया है, ये किस सिटी में स्थित है? तो ये शिलोंग में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? शिलोंग में। ये देख लीजिए, Union Minister of Youth Affairs and Sport Kiren Rijiju ji, इनके द्वारा असम राइफल्स पब्लिक स्कूल जो कि शिलोंग में स्थित है उसको खेलो इंडिया स्पोर्ट स्कूल का टैग दे दिया गया है। तो जो शिलोंग का असम राइफल्स पब्लिक स्कूल है अब वो खेलो इंडिया स्पोर्ट स्कूल होगा। अभी तक इंडिया में 9 खेलो इंडिया स्पोर्ट स्कूल हैं, आप याद रखिएगा, गवर्नमेंट द्वारा अप्रूव किया चुके हैं। 5 को जो है डिफेंस एंड पैरामिलिट्री फोर्सेस द्वारा मैनेज किया जाता है, बाकी सबको खेलो इंडिया स्कीम के तहत मैनेज किया जाता है। ये देख लीजिए, जो असम राइफल्स पब्लिक स्कूल है ये नॉर्थ ईस्ट का फर्स्ट स्पोर्ट स्कूल होगा। तो आप ये भी याद रखते हैं, नॉर्थ ईस्ट का first Khelo India sport school Shillong में जो है लॉन्च किया गया है असम राइफल्स पब्लिक स्कूल में, इतना याद रखिएगा। असम राइफल्स की बात करें तो 1835 में, 1835 में इसकी स्थापना हुई थी। सबसे पुरानी पैरामिलिट्री फोर्स है इंडिया की। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? शिलोंग में। गौर जो गवर्निंग बॉडी है इसकी वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है और ऑपरेशनल हेड कौन है इसकी? Ministry of defence. Last question है, सतर्क नागरिक, ये एक मोबाइल ऐप है, किसने लॉन्च किया है? सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है मनोज सिन्हा ने। किसने लॉन्च किया है? मनोज सिन्हा ने। ये हैं मनोज सिन्हा, जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। इन्होंने सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप, उसके साथ साथ एक departmental vigilance officer portal launch किया है जम्मू कश्मीर के एंटी करप्शन ब्यूरो का। ये सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप में क्या होगा, एक यूनिक आईडी यानी आइडेंटिफिकेशन नंबर प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ पर आप कोई भी कंप्लेन रजिस्टर कर सकते हैं सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप पर, उसकी स्टेटस ट्रैक, ट्रैक कर सकते हैं। तो सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप कहाँ पर लॉन्च किया है? जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर की बात करें तो 31 अक्टूबर यानी नेशनल यूनिटी डे 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू, जम्मू कश्मीर और लद्दाख यूनियन टेरिटरी बन गई। इस समय मनोज सिन्हा इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। और जम्मू कश्मीर में दाचीगाम नेशनल पार्क और किश्तवाड़ नेशनल पार्क भी हैं। आप ये पासेस पढ़ लीजिएगा, वो हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय एंड जय हिंद।